Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.4 से क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। Find the radius of a sphere. उस स्फेयर का रेडियस पता कीजिए whose surface area is 154 centimetre square, जिसका सरफेस एरिया आपको दे रखा है 154 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो सरफेस एरिया आपको दिया हुआ है, यहीं से क्वेश्चन की शुरुआत करेंगे। स्फेयर का सरफेस एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ पे मैं ले लूंगा फोर पाई आर स्क्वायर और ये मुझे दे रखा है 154। फोर की जगह फोर लेंगे, पाई की जगह ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लिया जाता है और रेडियस मुझे निकालना है, ये मेरी वैल्यू अननोन है, तो यहाँ मैं आर स्क्वायर को एज it is ही लिख लूंगा, is equal to 154। अब आर स्क्वायर यानी मुझे यहाँ से आर निकालना है ना, तो आर वाली टर्म यहीं रह जाएगी और 154 के पास यहाँ से ये 4 और 22 जब इधर आएंगे तो ये नीचे लग जाएंगे, क्योंकि इक्वेशन का रूल होता है ऊपर की चीज़ नीचे आ जाती है, नीचे की चीज़ ऊपर आ जाती है, तो ये 7 जो है ऊपर चला जाएगा। अब इसे सॉल्व करते हैं तो 22 और 154 ये आपस में कट रहे हैं, 22 वन ज़ार और 22 सेवन ज़ार 154 होता है। अब ऊपर ऊपर वैल्यू आ रही है 7 इंटू सेवन और नीचे है 4, तो इस 4 को ना मैं ब्रेक कर लूंगा, प्राइम फैक्टर्स कर लूंगा, टू टू ज़ार फोर हो जाएगा, तो 4 को मैं टू इंटू टू में ब्रेक कर लूंगा। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहां मुझे आर स्क्वायर दिखाई दे रहा है और जब इस स्क्वायर को मैं इधर लेके आऊंगा तो ये अंडर रूट हो जाएगा, यानी कि स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। अब आर यहां मैं छोड़ूंगा तो जो स्क्वायर है ये यहां पे अंडर रूट आ जाएगा और स्क्वायर रूट निकालने के लिए जो अंदर सेम दो चीजें होती है उनका एक बाहर आता है, तो यानी इस पेयर में से seven upon two into seven upon two में से सिर्फ सेवन अपॉन टू बाहर आ जाएगा, ये इसका स्क्वायर रूट हो गया। तो जो क्वेश्चन है, जो रेडियस है इसमें सेवन अपॉन टू होगा। इसे अगर आप डेसिमल में लिखना चाहें तो ये 3.5 हो जाएगा, 3.5 सेंटीमीटर। यही आंसर है। Therefore radius of sphere is equal to 3.5 centimetre. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।